रहमान अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं chocolate Cake. इसके लिए हमें चाहिए है सबसे पहले आधा कप घी या फिर आप बटर ले लें। ब्लेंडिंग जग ले लेना है, उसके अंदर हमने ये सारी चीज़ें शामिल करनी है। इसके बाद एक कप चीनी का इसके अंदर जाएगा। अब इसके बाद हम अंडे लेंगे, दो दो अंडे जाएंगे इसके अंदर। अब इन सब चीज़ों को हम ब्लेंड कर लेंगे अच्छी तरह से। ब्लेंड करते हुए इसके अंदर वनीला एसेंस या फिर chocolate एसेंस का हाफ़ टी स्पून जाएगा। अब इसके अंदर हम दूध शामिल करेंगे जो आधा कप होगा, फ्रेश मिल्क लेंगे हम। फिर इसके बाद इसके अंदर हम chocolate ऐड करेंगे, chocolate पाउडर। कोको पाउडर जो है वो टू टेबल स्पून है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और मुझे ये भी बताइएगा कि आप किस कंट्री से मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं। चलिए अब ये हमारा मेज़ा ब्लेंड हो गया। दूसरी तरफ हम एक बाउल लेते हैं और उसके अंदर हम मैदा डालेंगे जो है दो कप, दो कप मैदा लेंगे और इसके अंदर हम baking पाउडर की दो चम्मच डालेंगे और लेवर्ड चम्मच होंगी दोनों, फुल भर के नहीं डालनी। और मीठा सोडा इसके अंदर एक पिंच जाएगा, थोड़ा सा बस डालेंगे हम, ज़्यादा नहीं डालना, इससे कड़वा हो जाता मेज़ा। अब जो हमने वो बनाया था लिक्विड, वो इसके अंदर मैदे के अंदर शामिल कर देंगे, अंडे और चीनी और बटर वाला। उसको हम आहिस्तगी से, बड़ी आहिस्ता आहिस्ता आराम से उसे एक ही साइड में मिक्स करेंगे। इन सब चीज़ों को हमने इस तरह बड़े आराम से मिक्स कर लेना है, ज़्यादा तेज़ी नहीं दिखानी, बहुत ही स्पीड से नहीं करना। ले लीजिए, ये हमारा बैटर तैयार है। देखें इस बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए, टेप की सी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ये हमारा बैटर परफेक्ट तैयार हुआ है, बिल्कुल सही तैयार हो गया है। अब हम एक पैन लेंगे ग्रीस किया हुआ और इस पैन के अंदर ये मटेरियल कन्वर्ट कर देंगे। ये सारा उसके अंदर डाल के हम बेक के लिए रख देंगे। और मेरी ये recipe अगर आपको पसंद आए तो आप भी ट्राई कीजिएगा और फीडबैक में मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको मेरी recipe कैसी लगी और आपसे कैसा बना ये cake.
जी, ये सारे मटेरियल को हमने इसके अंदर डाल देना है और इस मटेरियल को डालने के बाद हमने इसको थोड़ा टैप करना है ताकि इसके अंदर कोई बबल हो तो वो निकल जाए। इसको हमने अच्छी तरह से टेबल पे टैप। ये हमारा पतीला है जिसे हमने प्री हीट किया हुआ है। इसके अंदर एक स्टैंड रखा है। स्टैंड के ऊपर हम ये पैन रख देंगे मेज़े वाला और इसको ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन के ऊपर कुछ वज़न रख देंगे ताकि इसकी भाप अंदर ही रहे और ये बाहर से ठंडा ना हो। अब 40 मिनट के लिए इसे हम रख देंगे। लीजिए 40 मिनट के बाद हमारा chocolate Cake तैयार है। ये देखें, अंदर से भी पक गया है, बिल्कुल रेडी है। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आप अपना ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।